नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, वेलकम, सुस्वागतम है आप सभी छात्र छात्राओं का Dear learner's की इस प्यारे से यूट्यूब चैनल पर। और आप पढ़ रहे हैं मेरे साथ यानी शशांक तिवारी सर के साथ में। आज ये काल का वीडियो नंबर टू पार्ट टू <clears throat> मैंने पार्ट वन आपको पढ़ाया और पार्ट वन आपने बड़ा ही इंटरेस्ट से देखा, बड़ा ही आपने इंटरेस्ट दिखाया। तो आज उसी के आगे का पार्ट टू आया है और आज ये हम समाप्त कर देंगे। फिर हम नई एक आप कहते हो कि प्रैक्टिस की राह पर चलेंगे। प्रैक्टिस के बाद में हम एक नया चैप्टर लेंगे, वो हम आपको बता देंगे। तो शुरू करें आज का ये पार्ट टू, काल का पार्ट टू। आज हम पढ़ने वाले हैं प्यारे भैया भूतकाल और भूतकाल के समस्त अंगों के बारे में एक एक करके हम जानेंगे, समझेंगे उनकी पहचान क्या होती है, कब किसी वाक्य के पीछे कौन सी पहचान लिखी होगी और हम ये जान जाएंगे कि ये भूतकाल का ही वाक्य है। सारी चीज़ों की चर्चा आज यहाँ पर हम विस्तृत तौर पर करने वाले हैं। तो मुझे ऐसा लगता है कि आपको बहुत ही व्यवस्थित तरीके से बैठ जाना चाहिए और इस वीडियो, जब आप ये वीडियो देख रहे होंगे तब आप सबसे पहला काम इसको शेयर करने का करिएगा, क्योंकि आप अगर कोई भी सपोर्ट कर सकते हैं तो यही मुझे सपोर्ट चाहिए कि आप इसको शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएं, क्योंकि इसको बनाने में हम कई सारी चीज़ों की दिक्कतों के फेस को पार करके इन सारी चीज़ों को शेड्यूल कर पाते हैं। तो मेरी आपसे एक छोटी सी यही गुजारिश है कि आप इसको अपने मित्र समूह तक पहुंचाएं जरूर। शुरू करेंगे आज की इस प्यारी सी क्लास को। और क्लास की शुरुआत में ही अगर हम शुरुआत करें तो आज कहाँ से शुरू करेंगे, तो जैसा कि मैंने कल बताया था कि भूतकाल के जो भाग होते हैं वो कितने होते हैं, छह होते हैं। एक बार मैं रिवाइज करा देता हूँ। काल की परिभाषा बताते वक्त मैंने आपको बताया था कि काल क्या होता है। तो काल क्या है, तो काल क्रिया का वह रूप है जिससे समय तथा क्रिया के पूर्ण या अपूर्ण होने का बोध होता है, उसको हम काल कहते हैं। काल तीन प्रकार के होते हैं, वर्तमान काल, भूतकाल और भविष्य काल। अगर हम बात करें वर्तमान काल की तो उसके पांच भाग होते हैं, सामान्य वर्तमान, अपूर्ण वर्तमान, पूर्ण वर्तमान, संदिग्ध वर्तमान और संभाव्य वर्तमान। बात करें अगर भूतकाल की, जिसकी आज हम बात करेंगे, उसके होते हैं छह भाग। कौन कौन से? सामान्य भूतकाल, आसन्न भूतकाल, पूर्ण भूतकाल, अपूर्ण भूतकाल, संदिग्ध भूतकाल और हेतु हेतु मद भूतकाल। बात करें अगर हम भविष्यकाल की तो भविष्यकाल के तीन भेद माने जाते हैं। पहला होता है सामान्य भविष्यकाल, दूसरा होता है संभाव्य भविष्यकाल और अगर हम तीसरे की बात करें तो होता है हेतु हेतु मद भविष्यकाल। तो इतनी बातें कल मैंने आपको बताई थी। अपूर्ण भूतकाल पढ़ाते वक्त मैंने कहा था कि अपूर्ण भूतकाल को ही तात्कालिक भूतकाल भी कहते हैं। आपने सहमति जताई थी और बहुत अच्छी तरीके से क्लास को हमने खत्म किया था। आज इस क्लास को शुरू करेंगे, आप देखते रहिएगा बराबर। इस क्लास में आपको बहुत सारा नॉलेज हम आपको देने वाले हैं। इस क्लास को पढ़ने के बाद में आप किसी भी, चाहे आप वीडियो को एग्जाम दें, आप कोई भी देखिए, यहाँ पर ये सिर्फ UPTET के लिए हम नहीं पढ़ाते हैं, हम ऑल ओवर एग्जाम को टारगेट करके पढ़ाते हैं, ताकि आप अगर दूसरे भी एग्जाम के लिए अगर आप इसको देख रहे हैं तो मोर देन सफिशियंट है।
इतना देखने के बाद में आपको किसी भी एग्जाम में अगर आप टेंस से रिलेटेड, अगर आप काल का कोई प्रश्न आ रहा है तो आपसे गलती नहीं होगी, ऐसा आप मान सकते हैं और ऐसा आप भरोसा कर सकते हैं। शुरू करेंगे आज की इस क्लास को। तो पहला ही हम शुरू करते हैं, जैसे कि आप जानते हैं पहला ही जो काल है वो कौन सा है, सामान्य भूतकाल। तो सामान्य भूतकाल की हम चर्चा कर रहे हैं। जैसे कि सामान्य वर्तमान काल की चर्चा करते वक्त मैंने आपको एक छोटी सी बात कही थी कि जो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस होता है, सामान्य माने प्रेजेंट और इंडेफिनिट जो टेंस होता है उसको हमने क्या कहा था, उसको हमने कहा था कि आप सामान्य वर्तमान काल मान सकते हैं। ये तीनों पर ये बात मैं कोटेड करूंगा कि जब मैंने सामान्य वर्तमान पढ़ाया तो मैंने कहा प्रेजेंट इंडेफिनिट, जब मैं सामान्य भूतकाल पढ़ा रहा हूं तो मैं कह रहा हूं पास्ट इंडेफिनिट, और जब मैं फ्यूचर यानी भविष्य काल पढ़ा रहा हूँ सामान्य भविष्य, तो वहां पर मैं चर्चा करूंगा सामान्य भविष्य काल में प्रेजेंट फ्यूचर इंडेफिनिट की। यानी आप ये बात समझ रहे हैं कि इंडेफिनिट की बड़ी महिमा है और आप अगर इसको याद करेंगे तो आप इजीली किसी भी चीज से इसे टैकल कर पाएंगे। अगर हम आपसे पूछे कि प्यारे बच्चे एक बात बताइए, आप कहेंगे जी हाँ पूछिए। मैं कहूँ कि बताइए कि अगर हम बात करें पास्ट इंडेफिनिट की तो उसकी पहचान क्या होती है, तो आप ता था ती थी ते थे वाली पहचान को यहां पर लेकर नहीं चलेंगे। आप हिंदी पढ़ रहे हैं तो कुछ ना कुछ लिमिटेशन तो होंगी ना, कुछ ना कुछ उसकी सीमा तो होगी। तो सीमा ये है कि यहां पर ता था ती थी ते थे वाली और धारणा को नहीं चलाना है। तो आप कहोगे दूसरा क्या था, तो आप कहते हो सर जी मुख्य क्रिया के साथ में आ ई ए जुड़ा हो वो हमारी होती है सामान्य भूतकाल की परिभाषा। तो हम यहां पर लिखेंगे इसकी पहचान के तौर पर क्या लिखा जाएगा, ध्यान से देखिए। तो अगर इसकी हम पहचान की बात करें तो पहचान के तौर पर हम लिखेंगे कि अगर क्रिया के साथ, क्रिया के साथ क्या हो, आ ई और ए, अगर ये चीजें क्रिया के साथ जुड़ी हों और लास्ट में याद रखिएगा था नहीं लगा होना चाहिए, अगर ये चीजें जुड़ी हों और यूं ही वाक्य को छोड़ दिया जाए तो उसे कहेंगे हम सामान्य वर्तमान काल या सामान्य भूतकाल। आप कहोगे सर जी जैसे उदाहरण, तो उदाहरण के लिए हम आपको बताएंगे। देखिए जैसे कि पास्ट इंडेफिनिट में आप क्या करते हैं, होता था कि राम, राम कानपुर गया, बड़ी सामान्य सी बात हुआ करती थी, राम कानपुर गया। अब यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जाना एक क्रिया होती है और यहाँ पर लास्ट में क्या लगा, आ ई ए लगा हुआ है। जैसे अगर बात की जाए कि मैंने, मैंने नई कार खरीदी, तो आप यहाँ पर देख रहे हैं कि लास्ट में क्या लगा हुआ है, आ ई ए, यानी खरीदना एक मुख्य क्रिया है, खरीदना एक क्रिया है और उसके बाद में आ ई ए लगा हुआ है। इसका मतलब क्या है कि ये पास्ट इंडेफिनिट, इसका मतलब है सामान्य भूतकाल का वाक्य है। अगर हम तीसरे वाक्य की बात करें तो तीसरा वाक्य क्या है कि माताजी ने, माताजी ने खाना पकाया। आपको बिल्कुल ठीक बात है। तो यहां पर आपने देखा पकाया, लास्ट में क्या है, आ है। चौथी की अगर बात करें तो हम कहें बच्चे, मैदान खेलने खेलने गए। तो आप देख रहे हो यहाँ पर ए लगा हुआ है, यानी मैं आपको यह दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कि बड़ा सिंपल सा होता है सामान्य भूतकाल। पहचान होती है क्रिया के साथ में आ ई ए में से कोई भी एक जुड़ा होना चाहिए। और आप देख रहे हो कि अगर आपको ना समझ में आए तो आप यहाँ पर अपनी अपने लिए लिख लेना, क्योंकि मैं अगर यहाँ पर लिखूंगा तो फिर कॉन्फ्लिक्ट ये हो जाएगा कि आप इंग्लिश पढ़ा रहे हैं कि हिंदी पढ़ा रहे हैं। तो मैं नहीं लिख रहा हूँ, पर मैं आपको बता रहा हूँ कि आप अपनी कॉपी पर लिखेंगे कि पास्ट इंडेफिनिट की जो पहचान होती है ताथा तीथी तेथे को छोड़ करके वो सब के सब वाक्य इसमें आ जाते हैं। तो आपको बिल्कुल ठीक बात है, बड़ा सिंपल सा है, आप इसको नोट करिएगा, एक बार स्क्रीनशॉट करें, आगे की चर्चा में हम चलेंगे। ठीक है, बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है। मैंने कहा था मैं परिभाषा जरा भी लिखाने के मूड में नहीं हूँ, मैं आपको ऐसे ही पहचान से ही सिखा दूंगा। फिर से सुन लो, कभी भी कोई भी पहचान किसी दूसरे पर ओवरलैप नहीं करेगी, यानी एक वाक्य में बताई गई पहचान कभी दूसरे वाक्य की पहचान नहीं हो सकती। तो बेफिक्र होकर के आप इसको याद कर सकते हैं, अपने जहन पर बसा सकते हैं। चलिए हम अगले बात करेंगे, दूसरे नंबर की बात करेंगे। देखिएगा, अगर हम दूसरे में जाएं तो अब हमारे पास आएगा आसन्न भूतकाल। अब आसन्न भूतकाल को पढ़ाते समय आपको यहाँ पर मैं पढ़ाऊंगा, एक अंतर पढ़ाऊंगा, बहुत ध्यान से देखिएगा। असल में क्या होता है कि जो आसन्न भूतकाल है वो हमारे पूर्ण पूर्ण वर्तमान काल की तरह दिखता है। तो यहाँ पर जब आप पढ़ रहे होंगे, दूसरे नंबर पर आप पढ़ोगे आसन्न भूतकाल, तो आप इसको पढ़ो इसी के साथ साथ में पैरेलल में मैं आपको ये भी कहूँगा कि एक बार आप पूर्ण वर्तमान काल भी पढ़ो, क्योंकि दोनों की पहचान एक ही है, कोई अंतर नहीं है। अब ध्यान से सुनना और समझना बात को, ठीक, पैनिक मत करिएगा क्योंकि यहाँ पर ओवरलैपिंग है। जैसे अगर हम इसकी पहचान की बात करते हैं प्यारे भैया, जो हमारा होता है आसन्न भूतकाल, तो आप क्या कहोगे? आप कहोगे वर्तमान, एक मिनट थोड़ा सा पीछे से लिखा जाए, ध्यान से देखो। अगर हम इसकी पहचान की बात करें तो पहचान में आप लिखोगे कि क्या लिखोगे? आप लिखोगे कि सामान्य भूतकाल की पहचान के साथ, सामान्य भूतकाल की काल की पहचान के साथ, सामान्य भूतकाल की पहचान के साथ अगर आपने क्या लगा दिया है, हूं और हो, अगर आपने लगा दिया तो ये बन जाएगा, क्या बनेगा आपको, आप कहोगे बनेगा सामान्य भूतकाल। हालांकि भूतकाल जब पढ़ते समय आपको कभी भी है हूं हो लगाने की आवश्यकता नहीं पड़ती है, इसीलिए मैंने इसको और इसको एक साथ में लिखा है ताकि आप दोनों में अंतर समझ पाएं। अगर हम इसकी पहचान की बात करें तो इसकी जो पहचान होती है उसमें हम क्या लिखते हैं, तो उसकी पहचान इसी तरह होती है लेकिन सेंटेंस अलग होता है। हम लिखते हैं कि क्रिया के साथ, अगर आ, ई या ए लगा दें और तथा उसके बाद में क्या हो, उसके बाद में लिखा हो है, हूं और हो। ठीक, तो आप ये देख पा रहे होगे कि पहचान लगभग एक तरह है। देखो इसमें अगर हम बात करें सामान्य भूतकाल, तो सामान्य भूतकाल की पहचान क्या होती है, अभी अभी मैंने पढ़ाया कि सामान्य भूतकाल की जो पहचान है वो होती है कि क्रिया के साथ क्या लगा दो, आ ई ए लगा दो। वही तो लिखा, क्रिया के साथ आ ई ए प्लस है हूं हो, लेकिन इसको इस प्रकार से बोलते हैं और इसको इस प्रकार से बोलते हैं। तो अब आप एक बात सोच रहे हो कि सर जी पहचान तो एक ही है, सब कुछ एक ही है। अगर वाक्य लिखना चाहें तो वाक्य देखो, वाक्य कैसे लिखते हैं, एग्जाम्पल सुनो। एग्जाम्पल लिखोगे, राम ने, राम ने रावण को, रावण को मारा है, एक यहां पर लिखा। इसका एग्जाम्पल क्या लिखेंगे, लिखोगे राम ने किसको पीटा है, ये लिखोगे। तो अब आप यहां पर ये देख पा रहे होगे कि अगर लास्ट में देखें तो यहां पर भी क्या है, क्रिया और क्रिया के साथ में आ लगा हुआ है, है लिखा हुआ है। यहां पर भी पीटना क्रिया, उसके साथ आ लगा हुआ है और लास्ट में है लिखा हुआ है। अब संकट ये आता है कि सर जी एक बात बताओ कि अब हमारे पास जब प्रश्न, और ये प्रश्न बहुत पूछा जाता है, क्यों? क्योंकि यहां पर कॉन्फ्लिक्ट है। जहां पर आपको कॉन्फ्लिक्ट मिलेगा, जहां पर आपको बाधाएं मिलेंगी, वो प्रश्न एग्जाम के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब डिसाइड कैसे करेंगे कि कौन सा आसन्न भूतकाल और कौन सा पूर्ण वर्तमान काल है? तो एक तो बड़ी सिंपल सी बात है, मान लीजिए ये हमारे पास में जब हम पेपर दे रहे थे तो ये हमारे पास में एक क्या आ गया, हमारे पास में वाक्य आ गया, पूछा बताओ कौन से काल का है। अच्छा एक बात बताओ, इसकी देखो पहचान कैसे करते हैं। राम ने रावण को मारा, तो ये आज की बात है कि बहुत समय प्राचीन बात है? आप कहोगे सर जी प्राचीन बात है, मैं तो जानता हूं राम ने रावण को सतयुग में मारा होगा, मैं तो युग भी नहीं, हमको नहीं पता, हमें तो रामचरितमानस से इसकी जानकारी मिलती है। लेकिन राम ने किसको पीटा है ये बात आज हम जान सकते हैं, क्योंकि राम कोई एक लड़का है, कोई एक बालक है जिसने किसी को पीटा है, तो ये बात आज हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं। काम पूरा हो सकता है, काम पूरा इसमें भी हुआ, काम पूरा इसमें भी हुआ, लेकिन इसका काम भूतकाल में पूरा हो चुका है और इसका काम अभी पूरा होना बाकी है। यानी इसकी पहचान, इसकी पहचान एक तरफ, लेकिन जब दोनों वाक्यों में ये आप डिसाइड कर पाए कि कौन सी भूतकाल में है और कौन सा वर्तमान में है, ये भूतकाल में है और ये वर्तमान में हो सकता है, इसलिए इसमें होगा हमारा पूर्ण वर्तमान काल, इसमें होगा हमारा आसन्न भूतकाल। और उदाहरण देखते हैं, ठीक है। जैसे दूसरा है, अकबर ने, अकबर ने राणा प्रताप को, राणा प्रताप को हराया है। ठीक बात है, आज की बात है। आप कहोगे सर जी बहुत पहले की बात है, भूतकाल की बात है, लेकिन हराया था, काम पूरा हुआ था, ठीक है। लेकिन लिखा कैसे जाएगा, हराया है। और अगर सही से पढ़ोगे तो क्या कहोगे, हराया था, लेकिन लिखना नहीं है, लिखना यही है। यहां पर देखो, यहां पर अगर कहा जाए कि मैंने उसे शतरंज में हराया है, शतरंज में हराया है, तो प्यारे मुझे एक बात बताओ कि ये जो हराया है और ये जो हराया है इनमें अंतर क्या है? तो आप कहोगे सर जी एक बहुत बड़ा अंतर है, ये काम भूतकाल में हो चुका है, ये हमको पता है, और ये वाला मुझे नहीं पता, हो सकता है आपने हराया, हो सकता है अभी हराया, हो सकता है थोड़ी देर पहले हराया, यानी ये वर्तमान में हो सकता है लेकिन ये वर्तमान में नहीं हो सकता है। क्यों? क्योंकि बहुत समय पहले की बात है। तो हम ऐसे इसको डिफाइन करते हैं और मुझे लगता है कि इससे ज़्यादा क्लियरिफिकेशन कोई नहीं दे सकता है। याद रखिएगा अपने जहन पर। एक उदाहरण और लिखा जा सकता है, क्या लिखा जा सकता है? लिखा लिखा जा सकता है कि मोहम्मद गोरी ने, मोहम्मद गोरी ने पृथ्वीराज चौहान को, पृथ्वीराज चौहान को पराजित, पराजित किया है। तो ये भी आप देख रहे हो कि यहां पर भी जो पहचान है वो तो पूर्ण वर्तमान की तरह है, लेकिन बड़ी पुरानी बात है। और यहां पर अगर हम कहें, हम कहें कि राम ने, राम ने खाना, खाना खाया है, यानी ये बात तो अभी भी हो सकती है ना, हो सकता है अभी करंट में हुई हो ये बात, बात तो वही है ना। तो इसे आप डिसाइड करोगे। अब बात एक ये आती है कि सर जी मान लीजिए ये उदाहरण आया लेकिन पूर्ण वर्तमान काल लिखा ही नहीं हुआ, तो आप सौग से पूर्ण भूतकाल लगाओ, सही होगा। अब मान लो ये वाक्य आया और जो हमारे ऑप्शन दिए थे वहां पर, वहां पर पूर्ण आसन्न भूतकाल नहीं था तो पूर्ण वर्तमान काल लगाओ, सही है। लेकिन अगर ये वाक्य आया और आसन्न भूतकाल और पूर्ण वर्तमान काल दोनों दिए हुए, तब आप आसन्न भूतकाल सही करोगे। अगर ये वाक्य आया और दोनों दिए गए तब आप पूर्ण वर्तमान सही करोगे। तो इसको एक बार स्क्रीनशॉट करो और मुझे बताओ कि क्या ये बात जो है अब आपको समझ में आई है या नहीं आई है। ठीक है, इसको, इसको स्क्रीनशॉट करिए और इसको लिखिए और लिख करके मुझे भी आप क्लियर करिए कि ये बात आपको समझ में आई कि नहीं आई है। यानी कोई ऐसी घटना जो पूर्ण वर्तमान की तरह उसकी पहचान हो लेकिन वो भूतकाल में हो, ये बात तुमको पता हो, तब वो आसन्न भूतकाल होगा। और अगर कोई ऐसी घटना जो आप समझते हो कि सामान्य सी है तो आप वहां पर वर्तमान करोगे। खुद के विवेक का प्रयोग करके ही आप इसको डिफाइन कर पाओगे। मुझे ऐसा लगता है आपने स्क्रीनशॉट कर लिया होगा। ठीक है, चलो आगे की बात करेंगे आज।
आज आपको बहुत सारे ऐसे पहलू हो सकता है जिनको आप न जानते हो, उनसे हम आपको आज रूबरू कराने की कोशिश करेंगे। किस पर? तो आप कहोगे वाक्य पर, जो कि आप पढ़ रहे हो काल। काल पर हम आपको वाक्यों के माध्यम से इन सारी चीज़ों को क्लियर करने की कोशिश करेंगे। बस आप मेरे साथ में बने रहिए। अभी भी जिसी, जिस भी बच्चे ने एक बार भी इसको शेयर नहीं किया है, मेरी गुजारिश है वो एक बार शेयर जरूर कर ले। अगला हम बात करें, आगे जो तीसरे नंबर पर हम बात करेंगे वो प्यारे भैया हम बात करने वाले हैं अपूर्ण वर्तमान, अपूर्ण भूत वर्तमान कह रहा हूं, अपूर्ण भूतकाल। जैसे कि वहां पर आपने देखा कि अब वहां पर जब हमने लिखा था कि जब हमने लिखा अपूर्ण वर्तमान काल तो मैंने लिखा तात्कालिक वर्तमान काल, ऐसे यहां पर भी होता है अपूर्ण भूतकाल, तो आप लिखोगे तात्कालिक भूतकाल, ठीक है, ताकि कोई नया तात्कालिक भूतकाल, ठीक, चलो, ताकि कभी इस प्रकार की कोई अगर चर्चा आपको मिले तो आप समझ जाना कि वही है, ये कुछ अलग नहीं है। <coughs> अब इसकी पहचान बड़ी सिंपल होती है। अगर इसकी पहचान पर कोई जाए, अगर बात आप प्यारे भैया पहचान की करोगे तो इसकी पहचान क्या है, तो इसकी पहचान होती है रहा था, रही थी और रहे थे। जैसा कि आप वर्तमान में पढ़ रहे थे वैसा इसमें कोई पहलू नहीं होता कि चिड़िया बैठी है पतंग उड़ रहा है, ऐसे कोई बात नहीं है इसमें। तो तात्कालिक भूतकाल कहते हैं। और ये रहा था, रही थी, रहे थे, समान सी बातें होती हैं। ये अपूर्ण है, देखो यहाँ पर भी कंटिन्यूअस हो रहा है। जो कंटिन्यूअस होता है ना वो हमेशा अपूर्ण होता है। कोई काम, जैसे मैं जा रहा था, आपने देखा तो मैं जा रहा था, मैं पहुंचा नहीं पहुंचा, इसके बारे में आपको कोई जानकारी नहीं है, यानी ये अपूर्ण है। यानी ये तात्कालिक अगर समय की बात की जाए तब आप कह रहे थे कि वो जा रहा था, अब मुझे नहीं पता है, तत्काल में जा रहा था, अब क्या हुआ होगा मुझे नहीं पता। यानी जो अपूर्ण होता है, जो कंटिन्यूअस जो काम चल रहा होता है, वह पढ़ रहा था, मुझे नहीं पता कब पूरा किया होगा, लेकिन पढ़ जब मैंने देखा पढ़ रहा था। जो कंटिन्यूअस होता है वो अपूर्ण होता है, इतनी बात याद रखो। और कंटिन्यूअस की पहचान होती है रहा, रही, रहे। तो अब रहा, रही, रहे अगर है, हूं, हो लगाएंगे तो वर्तमान बनेगा, थाती थे लगाएंगे तो भूतकाल बनेगा। अगर हम इसके उदाहरणों की चर्चा करें तो उदाहरण कौन से हो जाएंगे? उदाहरण हो जाएंगे राम खाना बना रहा था, ये बात हो गई। दूसरी अगर बात करें, बच्चे मैदान में मैदान में खेल रहे थे, ठीक है, अब कहेंगे ठीक बात है। और अगर मैं तीसरी बात करूं, मैं कानपुर जा रहा हूं, जा रहा था, जा रहा हूं नहीं, जा रहा था। तो सारी की सारी बातें आप यहाँ पर अब पहचानेंगे कैसे, तो हमेशा याद रखो जब भी आपको काल पहचानना हो आप हमेशा लास्ट में ही देखेंगे, और अगर रहा था, रही थी, रहे थे अगर आपको मिले तो आप वहीं पर तुरंत कह देंगे कि ये क्या है, तो आप कहोगे अपूर्ण, रहा था, रही थी, अपूर्ण है, है हूँ हो लगा हो तो वर्तमान, और अगर था थी थे लगा हो तो क्या हो जाएगा, पास्ट हो जाएगा, यानी भूतकाल हो जाएगा। ठीक है, तो एक बार फटाफट स्क्रीनशॉट करो फिर आगे की तरफ बढ़ा जाए। चलिए, आई होप आपने कर लिया होगा, सही है। चलो आगे की चर्चा करेंगे और बड़े ध्यान से समझते जाइएगा, और कोई समस्या हो तो पूछते भी जाइएगा, कोई समस्या वाली बात नहीं है, हैं? चलिए चौथे नंबर की हम बात कर लेते हैं। जो चौथा नंबर है वो क्या, वो क्या कहलाता है, वो कहलाता है पूर्ण भूतकाल। पूर्ण भूतकाल, परफेक्ट टेंस। जैसे वहां पर आपने लिखा था कि क्रिया के साथ में आ ई ए और प्लस है हूं हो लगता है, सेम बात यहां पर भी करनी है। लेकिन यहां पर हम जब बात करते हैं तो हम पहचान में क्या लिखा करते हैं, ध्यान से सुनना। यहां पर हम पहचान में लिख देते हैं कि सामान्य, क्या लिखते हैं हम, लिखते हैं सामान्य भूतकाल की पहचान के साथ, सामान्य भूतकाल की पहचान। तो यहां पर हम इसको भी कोटेड करेंगे कि पहचान ये होती क्या है। तो आप कहोगे, ध्यान से सुनना बहुत अच्छी तरीके से, कि सामान्य भूतकाल की पहचान के साथ क्या होती है। तो आप कहोगे सर जी होती है क्रिया प्लस आ ई या ए, ये होती है। के साथ क्या लगा होना चाहिए, के साथ अगर था, थी और थे लगा हो तो वहां पर क्या होगा, तो आप कहोगे वहां पर ही हमारा पूर्ण भूतकाल होगा। जैसे कि वहां पर था क्रिया के साथ आई ए प्लस है हूं हो तो भूतकाल, यहां पर हो जाएगा वर्तमान काल, यहां पर भूतकाल हो जाएगा। जैसे अगर आपसे कहा जाए कि आप इसके एग्जाम्पल बताइए तो आप तुरंत बताएंगे, क्या बताएंगे कि राम ने खाना खा लिया था। देखो लिखा हुआ है लिया था, तो आप समझ गए कि अगर है होता खा लिया है तो पूर्ण वर्तमान, और अगर खा लिया था तो पूर्ण भूतकाल। अगर हम दूसरे उदाहरण की बात करें तो सीता खाना बना चुकी थी। तो अब आप कहो सर जी चुकी थी, तो यहाँ पर ई थी है ना, वैसे चुका था, चुकी थी, चुके थे भी इसी की पहचान होती है, लेकिन याद भी रखेंगे कि ई और थी भी है, तो ये भी वही की पहचान है। अगर यहाँ पर लिखना चाहो तो लिख सकते हो प्लस में, अगर कभी लिखा हो चुका था, चुकी थी और चुके थे, तो ये भी लिख सकते हो, कोई गलत बात नहीं है, ठीक है, ये भी लिख सकते हो आप। और बाकी यहाँ पर आप देख ही रहे होंगे। अगर हम एक और उदाहरण ले लें, हम ले, हम ले लें कि बच्चे मैदान में, मैदान से जा चुके थे, बच्चे मैदान से जा चुके थे। तो ये हमने लिख दिया है। तो यहाँ पर आप ये <coughs> सॉरी देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर जो पहचान दी गई थी उसको इन वाक्यों ने सेटिस्फाइड किया। आपने पीछे देख लिया, ये लिखा हुआ है लिया था, लिखा है चुकी थी और लिखा हुआ है चुके थे। तो ये जो पहचान होती है, ये पहचान होती है हमारे पूर्ण भूतकाल की। अगर यहीं पर है लगा होता तो पूर्ण वर्तमान काल हो जाता, और यहीं पर अगर था लगा हुआ है तो ये आप ये जो लिंक मैं करवाता हूं ये आप याद रखा करिए कि अगर यहीं पर अगर है लिखा होता तो आप कहते ये क्या है, आप कहते कि ये पूर्ण वर्तमान काल है। लेकिन यहीं पर अगर था लिखा हुआ है तो आप कहते हो पूर्ण भूतकाल है। ठीक है, तो फटाफट स्क्रीनशॉट करिए, फिर हम आगे की चर्चा करें जल्दी से। तो आप तुरंत का तुरंत स्क्रीनशॉट कर लेते हैं। ठीक है, अब हम अगले की बात में चलेंगे और I hope आपको सारी बातें बिल्कुल क्लियरली समझ में, ये बहुत ज़्यादा कठिन नहीं है, बस आपको थोड़ा सा याद रखना है। आपको जो इसकी पहचान है वो अपने दिलो दिमाग में बसानी पड़ेगी, तभी आपका कुछ काम हो पाएगा। अगर पांचवें नंबर की बात करें तो अब हम पहुंच गए हैं संदिग्ध, संदिग्ध भूतकाल। और जैसे कि मैंने संदिग्ध वर्तमान पर बताया था, वैसे ही संदिग्ध भूतकाल होता है। अगर मैं आपसे पूछूं संदिग्ध की वर्तमान मैंने की पहचान क्या बताई थी, तो आप कहोगे सर जी आपने कहा था ता होगा, ती होगी, ते होंगे, रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे, ये बताया था मैंने। यहाँ पर क्या होगा, तो यहाँ पर होगा कि सामान्य, देखो हर एक बात पर मैं सामान्य भूतकाल की पहचान का प्रयोग यहाँ पर करूंगा कि सामान्य भूतकाल की पहचान के साथ, सामान्य भूतकाल, भूतकाल की पहचान के साथ, तो आप हर बार कहोगे क्या होती है सामान्य भूतकाल की पहचान, क्या होती है, तो आपके दिलो दिमाग पर अब तक बस जाना चाहिए कि क्रिया के साथ आ, ई और ए अगर लगाया जाए तो बनेगी सामान्य भूतकाल की पहचान। और अगर के साथ अगर आपने जोड़ दिया क्या होगा, होगी और होंगे। कल भी मैंने आपको बताया था कि अगर किसी भी वाक्य के अंत में होगा, होगी, होंगे लगा हो तो वो भविष्य काल का वाक्य तो नहीं होता है। तो हमारे पास दो चीजें बचती हैं, या तो वर्तमान का होगा या तो भूत का होगा। भाई भविष्य का होता नहीं है, मैंने आपको खुद कहा है कि जिस भी वाक्य के पीछे होगा, होगी, होंगे शब्द जुड़ा हो तो वो भूतकाल नहीं होता हिंदी में। तो क्या होता है, सॉरी, तो वो भविष्य काल नहीं होता है। होगा, होगी, होंगे जुड़ा तो भविष्य काल नहीं होता है, जबकि गा गी गे से भविष्य काल होना चाहिए था लेकिन नहीं होता है। होगा क्या, या तो पूर्ण वर्तमान, या तो वर्तमान, या तो भूत। तो अगर वर्तमान होगा, अगर ता है ती, ता होगा, ती होगी, ते होंगे, रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे। लेकिन यहां पर क्या है, सामान्य भूतकाल की पहचान क्रिया के साथ आ ई ए और होगा, होगी, होंगे। उदाहरण से हम समझाते हैं कि हम क्या कहना चाह रहे हैं।
जैसे कि राम ने, राम ने खाना खा लिया होगा। अब देखो यहां पर आप जा रहे हैं तो ये एक संदिग्ध है ना, संदेह है कि खाना खा लिया होगा, खाया है नहीं खाया हमको नहीं पता है, हम ये प्रिडिक्ट कर रहे हैं कि खा लिया होगा क्योंकि समय हो गया है, खा लिया होगा तो लिया होगा, और अगर ता होगा होता तो संदिग्ध वर्तमान हो गया होता, राम खाना खा रहा होगा होता तो संदिग्ध वर्तमान हो गया होता, लेकिन लिया होगा, लेना एक क्रिया है और होगा, ठीक। अगर आगे हम बात करें सीता खाना बना चुकी होगी। अब देखो फिर से वही बात आई, अगर चुकी थी कहता तो हो जाता पूर्ण वर्तमान, लेकिन चुकी होगी तो क्या हो जाएगा, आप कहोगे तो यहां पर हो जाएगा संदिग्ध भूतकाल। तीसरे की अगर हम बात करें, हम कहें बच्चे मैदान से, मैदान से जा चुके होंगे। अगर यह कह दिया जाए कि मैंने एक कार, एक कार खरीदी होगी, तो यहां पर आप देख रहे हो कि बराबर कि यहां पर हम ये देख पा रहे हैं। अगर आपसे पूछे, आपने लास्ट में जरा सा झांका तो आपने कहा कि मुख्य क्रिया जो है, जो क्रिया है उसके साथ आई ए लगा हुआ है और लास्ट में होगा होंगी, और इसमें भी वही है और इसमें भी वही लगा हुआ है। तो यहाँ पर आप कहोगे, आप सीना तान के कहोगे क्योंकि हमको पढ़ाया गया है, क्योंकि हमने पढ़ा है, तो यहाँ पर क्या होगा, तो आप कहोगे सर जी यहाँ पर संदिग्ध भूतकाल हो जाएगा। ठीक है, अब अगर हम आगे की चर्चा करें, आप फटाफट स्क्रीनशॉट कर लिया करें, जल्दी से करें एक बार, आगे, आगे की चर्चा सुनें। अब अगर हम आगे की चर्चा में अगर पार्टिसिपेट करना चाहें, आपसे अगर पूछें तो आप कहोगे अब आगे की चर्चा सर जी चलती है हमारी हेतु हेतु मद, कहाँ पर चलती है, तो आप कहोगे हेतु हेतु मद भूतकाल पर चलती है, उसकी भी चर्चा सुनो, फिर आगे की बात करेंगे। तो जो हमारा छठवां नंबर पहुंचा, लास्ट है भूतकाल का, तो ये हो जाएगा हेतु हेतु मद, हेतु हेतु मद भूतकाल, भूतकाल है ना। तो इसको समझाते समय आपको एक बात बहुत अच्छी तरीके याद रखनी है कि ये शर्त सूचक वाक्य होते हैं। तो आप लिखोगे वे शर्त सूचक वाक्य, वे, बहुत ध्यान से सुनिएगा, हमने आपको बताया कि वे शर्त सूचक वाक्य, वे शर्त सूचक वाक्य जो भूतकाल में हो, जो भूतकाल में हो क्या कहलाएंगे? हेतु हेतुमत भूतकाल कहलाएंगे। तो यहाँ पर शर्त होती है, यहाँ पर संभाव संभावना नहीं होती है, यहाँ पर शर्त होती है, कारण होता है या प्रयोजन होता है। आप कहोगे यहाँ पर क्या होता है, तो आप कहोगे कारण होता है या प्रयोजन होता है। मतलब क्या है ये बात की जाएगी शर्त। जैसे कि अगर आपसे कोई पूछे तो आप कहोगे एग्जाम्पल में, जैसे कि आप लिखोगे कि यदि वह यहाँ आता, यदि वह यहाँ आता तो मैं उसकी मदद करता, तो मैं उसकी मदद करता। तो आप देख रहे हो कि मतलब ये पास्ट की बातें हैं, पूर्व की बातें हैं, ना वो यहाँ आया है और ना ही वह उसकी मदद कर पाया है, तो पीछे की बातें हैं। जैसे अगर यहाँ पर दूसरा उदाहरण कह दे कि यदि मैं यदि मैं पक्षी होता, यदि मैं पक्षी होता नील गगन पर उड़ता, नील गगन पर उड़ता, यानी ना ही वो पक्षी है और ना ही वो नील गगन पर उड़ पा रहा है। अगली अगर बात करें, यदि तुम यदि तुम मेहनत करते मेहनत करते तो सफल हो जाते, तो सफल हो जाते, यानी कारण था, सफल होने का कारण था और इस कारण की पूर्ति के लिए आपको मेहनत करने की आवश्यकता थी, आपने मेहनत नहीं की, इसलिए आपका परिणाम जो रहा वो आपका परिणाम जो है वो फेलियर में बदल गया, आप फेल हो गए। ठीक है, तो इन बातों की चर्चा <clears throat> यहाँ पर की गई है। तो मैं ऐसा मानता हूं कि ये सारी की सारी बातें आपको समझ में आ गई होंगी। तो यहाँ पर अगर शर्त सूचक वाक्यों की बात करें तो शर्त सूचक जो वाक्य होते हैं और अगर वो भूतकाल में हैं तो आप कंडीशन सेंटेंस आपने बहुत अच्छी तरीके पढ़ रखा है। एक बार स्क्रीनशॉट करें और उसके बाद हम भविष्यकाल में चलेंगे। आज ही इस टॉपिक को समाप्त करेंगे और फिर हम अगले दिन इसके एमसीक्यूज पर चर्चा करेंगे। तो फटाफट स्क्रीनशॉट आपने कर लिया होगा और अब हम चलते हैं अपने भविष्यकाल जो कि हमारा आखिर बचा हुआ है, उसमें हम तीन प्रकार के वाक्यों की चर्चा करेंगे और बहुत ही जल्द उस चर्चा को भी हम समाप्त करेंगे और फिर हम अगले दिन एमसीक्यूज पर चर्चा करें। इसके लिए चर्चा को समाप्त करना बेहद आवश्यक है। तो अभी आप पढ़ने जा रहे हैं हमारे साथ भविष्यकाल, और भविष्यकाल कितने प्रकार के होते हैं मैंने शुरू में ही आपको इंट्रोडक्शन दिया था, तीन प्रकार के होते हैं। तो सबसे पहले हम पहले भविष्यकाल की बात करेंगे जिसको आप कहते हैं सामान्य सामान्य भविष्य काल, जिसको आप कहते हो सामान्य भविष्य काल, इसकी हम आप चर्चा करेंगे, ध्यान से सुनिएगा। <clears throat> आप कहेंगे सर जी आपने शुरू में मैंने एक बात बताई कि प्यारे बच्चे होता क्या है कि अगर किसी के पीछे होगा, होगी, होंगे शब्द जुड़ा होगा तो वो भविष्यकाल का नहीं होगा, जबकि गागी गे तो जुड़ा हुआ है ना। तो फिर आप कहोगे फिर बताइए कि यहां पर तो मैंने कहा था कि पास्ट अगर प्रेजेंट इंडेफिनिट तो सामान्य वर्तमान काल, पास्ट इंडेफिनिट तो आप कहोगे कि सामान्य भूतकाल, और अगर फ्यूचर इंडेफिनिट तो सामान्य भविष्यकाल। यानी अगर हम उसकी बात करें तो उसकी पहचान क्या होती है, तो आप कहोगे सर जी होती है क्रिया के साथ अगर जुड़ा होगा गी और गे, अगर क्रिया के साथ गा गी गे जुड़ा हो तो उसे ही हम क्या कहते हैं, सामान्य भविष्यकाल कहते हैं। बड़ी सिंपल सी परिभाषा है, उदाहरण से आप समझिएगा, आपको समझ में आएगा। जैसे यहां पर लिखा हो राम बाजार जाएगा, देखो गा गी गे यहां पर भी है, लेकिन आप यहां पर देख पा रहे हैं लास्ट में, आप ये देख पा रहे हैं कि सर जी गा गी गे तो है लेकिन जाना के साथ में लगा होगा, होगी, होंगे नहीं लगा हुआ है। जैसे सीता खाना बनाएगी, देखो जुड़ा हुआ है, तो गागी गे तो है लेकिन कैसे जुड़ा हुआ है, तो बनाना क्रिया है और क्रिया के साथ में जुड़ा होना कि होगा, होगी, होंगे हैं। जैसे अगर हम बात करें बच्चे मैदान में, मैदान में खेलेंगे, खेलेंगे, तो आपने देखा कि गागी गे तो प्रॉपर बराबर मेरे साथ चला, लेकिन कभी भी उस गागी गे ने होगा, होंगी, होंगे का सहारा नहीं लिया। यही तो चार्म है बैरे, यही तो अच्छी बात है किसकी, भविष्यकाल की। तो आप यहां पर समझ पा रहे होगे कि अगर क्रिया के साथ में गागी गे अगर इंक्लूड हुआ तब तो हम उसको भविष्यकाल कहेंगे, सामान्य भविष्यकाल। अदरवाइज होगी होगा तो हम फिर वहां जाएंगे, ता होगा, ती होगी, ते होंगे, रहा होगा, रही। बार बार मैं इसलिए रिपीट कर रहा हूं ताकि आपके जहन पर ये समा जाना चाहिए, ये बैठ जाना चाहिए कि ता होगा, ती होगी, ते होंगे, रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे। पहचान किसकी, तो आप कहो कि ये भैया है संदिग्ध वर्तमान। लिया होगा, ली होगी, दिया होगा, दी होगी, अगर ये पहचान किसकी, संदिग्ध भूतकाल। और अगर क्रिया के साथ में गागी गए तो पहचान किसकी, तो आप कहोगे सामान्य भविष्यकाल। फटाफट स्क्रीनशॉट करो, आगे चर्चा करें, चर्चा को फटाफट समाप्त भी करना है, ठीक है। आपने कहा बिल्कुल ठीक, हमें कोई समस्या नहीं यहाँ तक, क्योंकि मैंने शुरू में ही कहा था कि मैं ऐसा पढ़ाऊंगा कि आपको कोई समस्या छूटने ना पाए। फिर भी अगर कोई समस्या छूट जाती है उसके लिए मैं उत्तरदायी हूँ, आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर हम अगले की बात करें तो अगला हमारा होता है संभाव्य संभाव्य भविष्य काल, संभाव्य भविष्य काल। मैंने कहा था संभाव्य भविष्य काल को करते समय इसमें भी क्या होता है, संभावना होती है। इसमें भी क्या होती है, तो आप कहोगे संभावना होती है। इसमें भी क्या होती है, आप कहोगे इसमें भी कल्पना होती है। ठीक है, ओके। शब्दों का प्रयोग क्या होता है, तो आप कहोगे हो सकता है, हो सकता है, शायद या संभव है, संभव है, या आप लिखोगे संभवता, संभवता। ठीक। लेकिन वहां पर जब आप कर रहे थे तो आप ये देख रहे थे कि मैंने कहा था जब संभाव्य वर्तमान काल आपने किया था तो मैंने कहा था लास्ट में हो होना चाहिए, लेकिन यहां पर ऐसा कुछ नहीं है, हो नहीं होगा। जैसे देखिए क्या होगा, एग्जाम्पल समझिएगा। एग्जाम्पल कहते हैं कि जैसे कि शायद वह, हो सकता है कल, हाँ शायद वह यहाँ आए, वह यहाँ आए। अब आप यहां से देख रहे होंगे कि वह यहां आए, शायद वो भविष्य की बात कर रहा है। जैसे कि अगर दूसरी बात कहें, मान लीजिए किसी राज्य में चुनाव हुए हैं तो कहा जाए हो सकता है, हो सकता है कि बीजेपी माने भारतीय जनता पार्टी की सरकार बन जाए, सरकार बन जाए। मतलब क्लियर नहीं है, लेकिन वो कह रहा है कि हो सकता है बन जाए। तो सबसे बड़ा प्रमाण तो यही होता है कि शुरुआत में ये शब्द लगे होते हैं, लेकिन लास्ट में कभी हो नहीं आएगा, क्योंकि हो आएगा तो क्या हो जाएगा, बहुत ध्यान से सुनिएगा, अगर हो आएगा तो ये संभाव्य वर्तमान हो जाएगा, लेकिन अगर हो नहीं आएगा तो ये क्या होगा, संभाव्य भविष्य होगा। ठीक, एक और लिख के देखते हैं, संभव है, संभव है कल इस पर, इस पर चर्चा हो जाए, हो जाए। और यहां पर तो कल भी लगा हुआ है, वर्तमान में कभी कल आता नहीं है, तो अगर कल लगा हो तो, तो बिल्कुल भी जरूरी हो जाता है कि ये भविष्य काल में ही होगा। तो आपने देखा कि ये संभाव्य लगा हुआ है और लास्ट में ये लगा हुआ है, माने बहुत ही सरल सी चीजें हैं, बस आप थोड़ा सा ध्यान दें, एक बार स्क्रीनशॉट करें। मैंने यहां पर यह बताया कि अगर सेंटेंस की शुरुआत में या सेंटेंस में कहीं हो सकता है, शायद, हो सकता है, शायद या संभवतः आदि आदि चीजें संभव है, अगर ये शब्द लगे हों और साथ में लास्ट में हो नहीं होना चाहिए, क्योंकि हो हुआ तो संभाव्य वर्तमान हो जाएगा, और अगर हो नहीं हुआ तो संभाव्य वर्तमान नहीं होगा बल्कि संभाव्य भविष्यकाल हो जाएगा। तो मुझे ऐसा लगता है कि आपको ये बातें समझ में आई होंगी।
इस चीज़ को फटाफट स्क्रीनशॉट करें और आज के लास्ट टॉपिक पर हम पहुंचे और इसको हम समाप्त करने की ओर चलें। तो चलिएगा, बात बड़ी सरल थी और आज का लास्ट और सेंटेंस, ये जो काल है हमारा, इसका भी आखिर भाग होगा और भविष्य काल भाग का भी आखिर भाग है, जिसको आप लोग कहते हो तीसरे नंबर में हेतु हेतु मद, हेतु हेतु मद भविष्य काल, हेतु हेतु मद भविष्य काल, राधे राधे, भविष्य काल। ठीक है, देखिए इसकी पहचान करें तो वही बात है कि वे शर्त सूचक वाक्य, वे शर्त सूचक वाक्य जो भविष्य काल में हो, जो भविष्य काल में हो वो क्या कहलाएंगे? तो आप कहोगे वे वह जो हैं वो हेतु हेतु मत भविष्य काल कहलाएंगे। हेतु हेतु मत भूतकाल पढ़ाते वक्त बताया था कि वे शर्त सूचक वाक्य जो भूतकाल में हो, जैसे कि आप कहो सर जी एग्जाम्पल बताइए, हम कहेंगे लीजिए एग्जाम्पल, यदि तुम यहाँ आओगे, यदि तुम परिश्रम करोगे तो सफल हो जाओगे, सफल हो जाओगे। यानी जब आपने इस वीडियो को पढ़ना शुरू किया, मैंने आपको यही कहा कि प्यारे बच्चे, अगर आप लगन से पढ़ते हैं, अगर आप मन से पढ़ते हैं, आप किसी पर भरोसा करके पढ़ते हैं, तो आपको सफल होने से कोई नहीं रोक सकता। ये मैंने बात कही। जैसे अगर ये तो हो गया पहला, दूसरा, यदि वह यहाँ आएगा, यहाँ आएगा तो ज्ञान जरूर पाएगा, ज्ञान जरूर पाएगा। यानी इस अगर जो भी चैनल से जुड़ेगा तो वो अल्टीमेटली करके अपना जो भी सपना लेकर के आया उसको जरूर पूरा करे, क्योंकि यहाँ पर पढ़ाई की बात होती है। तो आपने देखा कि इस प्रकार शर्त सूचक वाक्य जो भविष्य काल में होते हैं या जो भविष्य काल के सेंस देते हैं वो हेतु हेतु मत भविष्य काल कहलाते हैं। तो आज की चर्चा को यहीं पर हम समाप्त करेंगे। मैंने बीच में जरा भी आपको एक बार भी डिस्टर्ब नहीं किया है, इसलिए नहीं किया है ताकि आप जो मन लगाकर पढ़ रहे हैं कहीं आप उस पर डिस्टर्ब ना हो, इसलिए मैंने बीच में नहीं कहा है। लेकिन आप सभी से ये हमारी गुजारिश है कि अगर आपको ये प्रयास अच्छा लगता है, अगर आपको लगता है कि नहीं प्रयास हो रहा है और प्रयास जो है जेन्यून है, हमें फील आ रहा है ऑफलाइन क्लासेस का जब हम पढ़ते हैं तो मुझे ऐसा कतई नहीं लगता है कि कहीं टीचर हमसे दूर है, टीचर हमारे सामने और हम एक क्लासरूम पर बैठ करके पढ़ रहे हैं और टीचर ऐसा पढ़ाने की कोशिश कर रहा है कि डाउट हो ही ना। अगर आपको ऐसा लगता है तो आप एक बार मेरे कहने पर इसको शेयर ज़रूर करें, सपोर्ट ज़रूर दिखाएं अपना। और आप लोगों के लिए क्लासें चलती हैं। मैंने हर बार आपसे कहा है कि ये सारी की सारी चीज़ें मैं आपके लिए ही लेकर के आता हूं और भविष्य में ऐसी सारी की चीज़ें हम आपके लिए लेकर आते रहें जब तक कि आप सफल नहीं हो जाते हैं। इसके लिए आप अपने मित्र समूहों के साथ में इसको शेयर ज़रूर करें।
अप्रिसिएट करें, लाइक करें, हमारा ये हौसला अफजाई करें, ताकि आने वाले समय में हम आपको बहुत बेहतर बेहतर वीडियोज़ ऐसे ही देते रहें। इसके बाद में एमसीक्यूज़ होंगे। आज ये पूरी क्लास समाप्त हो गई है पार्ट टू में। एमसीक्यूज़ के लिए आप तैयार रहें। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।